नमस्कार प्रेविद्यार्थियों जैसा कि आप जानते हैं हम अलंकार पढ़ रहे हैं अगला अलंकार आज पढ़ते हैं वेतिरेख जब उपमे में उपमान की अपेक्षा कोई कमी भली या बुरी बात अधिक बताई जाएं अर्थार्थ जब उपमे को उपमान से किसी बात में बढ़ कर बताया जाएं तब वेतिरेख अलंकार होता है वेतिरेख लंकार का उधर ने साधू उँचे शेल सम किंदू प्रिकर्टी सुकुमार यहां सज्जनों को परवतों के समान उँचा बताया गया पर उनमें यह बात अधिक बताई गई कि सज्जनों की प्रिकर्टी कौमल होती है जबकि परवतों की प्रिकर्टी कौमल नहीं होती कठोर होती है अगला उधारण है मुख मयंक सो है सकी मधूर वचन सविशेश यहां मुख को चंदर्मा के समान बताया गया पर उसमें चंदर्मा की अपेक्षा यह अधिकता बताई गई कि उसमें मीठे वचन भी होते है तो यह था वेतिरेक अलंकार का उधारण अगला अलंकार है भ्रांतिमान जब साद्रिशे के कारण उपमेई में उपमान का भ्रम हो अर्थार्त जब उपमेई को भूल से उपमान समझ लिया जाए तब भ्रांतिमान अलंकार होता है अब हम भ्रांतिमान अलंकार का उधारण देखते है जानी शाम को शाम घन नाची उठे वन मोर यह भ्रांतिमान अलंकार का उधारण है यहां मोरोने क्रिष्ण को वर्ण साद्रिष्य के कारण याने कि रंग की समानता के कारण शाम मेग समझ लिया अर्थार्थ क्रिष्व उपमे में शामल वर्ण होने के कारण मयूरों को अर्थार्थ मोरों को शामल काले रंग के मेगों का भ्रम हो गया अगला उधारण है ओस बिंदु चुग रही हंसीनी मोती उनको जान यहां हंसीनी को ओस बिंदुओं में मोतीयों की भ्रांती हो गई अगला उधारण है बेसर मोती दूती जलक परी अधर पर आनी पट पोंचती चूनों समझ नारी निपट अजानी यहां नाई का अधरों पर पड़ी मोतीयों की उजवल जलक को पान का चूना समझ लेती है और उसे पट से अर्थार्थ वस्त्र से बार बार पोंचने का प्रयत्न करती है तो यहां यह हुआ ब्रांती मान अलंकार तो यह थे ब्रांती मान अलंकार के उधर्ण और परिभाशा अगला अलंकार देखते हैं संदे हैं संदे अलंकार की परिभाशा है जब साद्रश्य के कारण अर्थार्थ समानता के कारण एक वस्तु में अनेक अन्य वस्तु के होने की संभावना दिखाई पड़े और निश्य नै हो पाई तब संदे अलंकार माना जाता है अब देखते हैं संदे अलंकार का उधारण उधारण है हरी मुख यह है आली कींधो कैंधो उयो मयंग यह है उधारण है एसकी यह हरी का मुख है या चंद्रमा उगा है यहां हरी के मुख को देखकर सकी को निश्य नहीं होता कि यह हरी का मुख है या चंद्रमा है हरी के मुख में हरी मुख और चंद्रमा दोनों के होने की संभावना दिखाई पड़ती है यहां की किंधो या अथवा आदी अथवा वाचक शब्द या शब्दों के प्रयोग से संधे अलंकार को पहचानने में सुविधा होती है अगला अलंकार है अपन हुन्ती जब उपमे का निशेद करके उपमान का होना कहा जाई उधारण है अरी सकी यह है मुख नहीं यह है अमल मयंग उधारण है अरी सकी यह है मुख नहीं यह है अमल मयंग यहां मुख को देख कर कहा कि यह है मुख नहीं चंद्रमा है इस प्रकार उपमे का निशेद करके उपमान का होना कहा गया अन्य उधारण है अंग अंग जारत अरी तेखन ज्वाला जाल सिंधु उटे बड़ वागनी यह है नहीं इंदु भावे भाल चंद्र को देख कर कहा गया है कि यह है चंद्र नहीं बड़ वागनी है इसका कारण बताया गया कि यह है अंग अंग को जलाता है परंतु चंद्रमा शीतल होता है और जलाता नहीं अते बड़ वागनी है अगला उधारन है आज देख गन शाम छटा को मन में मगन हुई मिले कहां सखी शाम मेख की मैंने बात कही गोपी क्रिश्म मिलन की बात कर रही थी फिर उसी बात को छिपाने के लिए जूटी बात बना दी कि मैं तो गन शाम अर्थार्थ काले मेग की बात कर रही थी यहां उपमे क्रिश्न का निशेद करके उपमान मेग का होना कहा गया है तो यह थे उधारण और परिभाशाएं तो आज हमने इन अलंकारों की परिभाशाएं पड़ी इनके उधारण पड़े और अगले वीडियो में हम जो शेश अलंकार है उन अलंकारों की परिभाशाएं है उधारण है उनका विवेचन है पड़ेंगे धन्यवाद